Hello friends, welcome back to my channel. This is KnowRegardingMedication video. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ciplox tz tablet के बारे में कि इसका कब और कैसे यूज किया जाता है, इसकी डोज, साइड इफ़ेक्ट, कंपोजिशन और इसके Contraindication यानी इसे किस किस कंडीशन में नहीं लेनी चाहिए, जानेंगे पूरी डिटेल में। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों, ciplox tz एक कॉम्बिनेशन दवा है जो कि सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाई जाती है और ये आपको मार्केट में 10 गोलियों का पत्ता लगभग 150 से 160 रुपये के बीच में मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो ये दो दवाइयों से मिलकर बना होता है, जिसमें पहली दवाई होती है सिप्रोफ्लोक्सासिन 500 mg। दोस्तों, सिप्रोफ्लोक्सासिन एक ब्रोड स्पेक्ट्रम फ्लूरोक्विनोलोन्स कैटेगरी के एंटीबायोटिक्स है जो कि हमारे शरीर में ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों बैक्टीरिया से होने वाले इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। और जो इसमें दूसरी दवाई होती है वो होती है टिनिडाजोल 600 mg। ये एक तरह की एंटी प्रोटोजोल दवा होती है और ये हमारे इंटेस्टाइन में अमोबिक जर्म्स को किल करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अब जान लेते हैं इसके यूजेस के बारे में कि इसका उपयोग किस किस बीमारियों में किया जाता है। तो जो इसका पहला उपयोग होता है वो होता है डायरिया में। दोस्तों, डायरिया एक बीमारी होती है, ये एक तरह का इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन होता है। इसमें मरीज को बहुत ही पतली दस्त आती है, बिल्कुल पानी की तरह आती है, जिसकी वजह से उनको ये शरीर में पानी कमी हो जाती है और ये दस्त लगभग दिन में 7-8 बार आ जाती है। और इसमें क्या होता है, पेट में दर्द होता है और उसकी वजह से मरीज़ को बुखार भी आ जाता है। तो ये डायरिया को ठीक करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों, इसके साथ इसका उपयोग डायसेंट्री में भी किया जाता है। ये भी एक तरह का सिमिलर, सिमिलर डायरिया जैसा ही होता है। इसमें क्या होता है, मरीज़ को पतली दस्त ज़्यादा नहीं आती, हल्की पतली आती है, पर इसमें दस्त के साथ साथ म्यूकस भी आता है और कभी-कभी उसमें खून भी आ जाता है। तो ये डायसेंट्री को ठीक करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा इसका उपयोग अमोबियासिस में किया जाता है। दोस्तों, अमोबियासिस भी एक तरह का इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन होता है जो कि गंदा पानी पीने से या फिर अनहाइजीनिक खाना खाने से हो जाता है। इसमें भी मरीज़ को दस्त लग जाती है और पेट में मरोड़े से बनते हैं और इसमें भी कभी-कभी दस्त के साथ खून आ जाता है। तो ये अमोबियासिस को ठीक करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है।
इसके साथ इसका उपयोग रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी किया जाता है, जैसे कि निमोनिया हो गया, ब्रोंकाइटिस हो गई। दोस्तों निमोनिया में क्या होता है, हमारे छाती में इन्फेक्शन हो जाता है बैक्टीरिया की वजह से, जिसकी वजह से मरीज़ को लगातार खांसी आती है, छाती में दर्द रहता है और बुखार आता है। तो ये निमोनिया को भी ठीक करता है और इसके साथ साथ इसका उपयोग ब्रोंकाइटिस में किया जाता है। दोस्तों ब्रोंकाइटिस में क्या होती है, जो हमारी सांस लेने वाली नली होती है उसमें बैक्टीरिया की वजह से इन्फ्लामेशन आ जाते हैं, जिसकी वजह से मरीज़ को सांस लेने में दिक्कत आती है। तो ये ब्रोंकाइटिस को भी ठीक करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा इसका उपयोग ईयर इन्फेक्शन में भी किया जाता है, जैसे अगर मरीज़ के कान में बैक्टीरिया की वजह से इन्फ्लामेशन आ गई हो, कान में दर्द हो रहा हो या फिर कान से पस या मवाद निकल रहा हो, तो ये ईयर इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके साथ इसका उपयोग यूटीआई इन्फेक्शन, जैसे मरीज़ को पेशाब करने में जलन होती हो या पेशाब करते वक्त दर्द होता हो या पेशाब रुक रुक के आता हो, तो यूटीआई इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा एक बीमारी होती है गोनोरिया, जो कि मोस्टली सेक्सुअल कांटेक्ट में आने से फैलता है। ये मेल या फीमेल किसी में हो सकता है। इसमें क्या होता है, मरीज़ को वही सेम दिक्कत आती है, पेशाब करने में जलन होती है और महिलाओं में कभी-कभी वजाइनल डिस्चार्ज भी हो जाता है। तो ये गोनोरिया को ठीक करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। अब जान लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इसे लेने के बाद जी मिचला सकता है, उल्टी हो सकती है, सर में दर्द हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है और कभी-कभी पूरे शरीर में भी दर्द हो सकता है। अब बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो ये बड़ों को ये बड़ों को एक एक टैबलेट सुबह शाम पाँच से सात दिन तक दिया जा सकता है। और जो बच्चे छः साल से लेकर के बारह साल के बीच में हैं उनको ciplox tz की आधी आधी गोली सुबह शाम पाँच से सात दिन तक दिया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं इसके कुछ Contraindication के बारे में कि इसे किस किस कंडीशन में नहीं देनी चाहिए। तो जो महिलाएं प्रेग्नेंट है उनको इस टैबलेट का उपयोग नहीं करना चाहिए। बाकी जो महिलाएं बच्चों को दूध पिलाती हैं वो इस टैबलेट का उपयोग कर सकती हैं, उन्हें कोई नुकसान नहीं करती है। इसके साथ ऐसे मरीज जिनको फ्लोरोक्विनोलोन्स कैटेगरी एंटीबायोटिक से एलर्जी होती है तो उनको भी इस टैबलेट का उपयोग नहीं करना चाहिए। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही दवाई संबंधित जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।